हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्लासेस में। जैसे कि आपको पता है कि हमारा चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट हो चुका है और इससे पहले इसकी एक वीडियो भी आ चुकी है चैप्टर नंबर थ्री की। उसका हमने पार्ट वन देखा है और उसमें पंद्रह क्वेश्चन थे। कितने क्वेश्चन थे? पंद्रह। तो हम पंद्रह क्वेश्चन देख चुके हैं। आज ये हमारा पार्ट टू है। हमारा आज जो आएगा ये पार्ट नंबर क्या है? टू। इस पार्ट टू में फिर हम आगे के सोलह से लेकर तीस तक क्वेश्चन देखेंगे। पार्ट वन में हमने एक से पंद्रह तक देखे हैं और इसमें कितने देखेंगे? सोलह से तीस तक। तो आज हम सोलह से तीस तक देखने वाले हैं। इसके बाद आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा और फिर हम चैप्टर नंबर फोर पर करेंगे कार्बन तथा इसके यौगिक। ठीक है, एक सीरीज बहुत जल्द विस्तृत क्वेश्चन पर आने वाली है। जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन आता है सात नंबर का, उसमें गिने चुने क्वेश्चन होंगे इस चैप्टर के, सॉरी गिने चुने क्वेश्चन होंगे एक चैप्टर के, और पूरी बुक में से मुश्किल से दस से बारह क्वेश्चन आपको दूँगा, सॉल्व कराऊँगा, उनसे बाहर कुछ भी नहीं आएगा पेपर में। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं आज की क्लास से। आज की क्लास में देखते हैं हम चैप्टर हमारा, हमने क्वेश्चन कर लिए थे पंद्रह, तो आज हम क्वेश्चन नंबर सोलह से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कहता है, यानी कि पंद्रह क्वेश्चन हम कर चुके पहले ही, इसका लेक्चर वन आ चुका है, उसे देख लीजिए आप। सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को देखने से पहले आप उस वीडियो को देखें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भोजन के डिब्बों पर टीन की परत चढ़ाई जाती है, जिंक की नहीं, क्योंकि? बताइए, अगर आपको भोजन को पैक करना है, ये आपका फूड है, फूड को पैक करना है, तो इसके ऊपर परत चढ़ाई जाती है किसकी? टीन की, एस एन टीन की। जिंक की नहीं चढ़ाते, क्यों नहीं चढ़ाते जिंक की? कुछ तो ऐसा होगा जिंक में जिससे कि हम जिंक की परत नहीं चढ़ाते, मतलब जिंक खतरनाक होता होगा कुछ ना कुछ। खतरनाक का मतलब है कि उसकी धातुओं का खतरनाक क्या मतलब है? क्रियाशीलता, कि धातुओं की क्रियाशीलता उसकी ज़्यादा होगी। इसका मतलब जिंक का स्थान ऊपर आएगा कॉपर से, सॉरी टिन से। जिंक का स्थान किससे ऊपर आएगा? टिन से, एस एन, यानी कि जिंक का स्थान टिन से। वो आंसर देखने को, ऑप्शन देखने की नहीं ज़रूरत है, थोड़ी कॉमन सेंस लगाइए, थोड़ी अपनी बुद्धि का प्रयोग कीजिए कि हम खाने की परत पर, खाने के टीन के डब्बों पर, हम सॉरी खाने के डब्बों पर हम परत चढ़ा रहे हैं टीन की, जिंक की क्यों नहीं चढ़ा रहे? क्योंकि जिंक अभिक्रिया कर लेता होगा उससे, इसलिए नहीं चढ़ा रहे। तो पहला ऑप्शन है, अब देखते हैं ऑप्शन पहला, जिंक टीन से महंगा महंगा कुछ मतलब नहीं है हमें यहाँ पर, साइंस पढ़ रहे हैं हम, अर्थव्यवस्था नहीं पढ़ रहे। उसके बाद जिंक का गलनांक टीन से अधिक होता है, गलनांक का भी कोई मतलब नहीं, कोई लेना देना नहीं है यहाँ पर। टिंक, इन दोनों में ही आंसर है। टिंक, जिंक टीन से अधिक सक्रिय है या जिंक टीन से कम सक्रिय है। तो मैंने अभी बताया कि जिंक का स्थान ऊपर आना चाहिए किससे? टिन से, यानी कि जिंक ज़्यादा सक्रिय होना चाहिए टिन से। देखिए कौन सा ऑप्शन है, बताइए जल्दी ऑप्शन। जिंक टीन से अधिक सक्रिय है, ऑप्शन नंबर सी। क्या आंसर होगा इसका? Option number C, zinc tin से अधिक सक्रिय है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सत्रह, परावर्तनी भट्टी प्रयुक्त होती है। आपको बताना है कि परावर्तनी भट्टी का प्रयोग, सॉरी, परावर्तनी भट्टी कहाँ पर प्रयुक्त होती है। ये क्वेश्चन मैंने क्लास में आपको बताया था, लेकिन वहाँ पर परावर्तनी भट्टी का डायग्राम नहीं दिखाया था। यहाँ देखिए, क्योंकि आपके इंटर में आएगा ये सिलेबस में। ये देखिए, ये आपका परावर्तनी भट्टी है। क्या है ये? परावर्तनी भट्टी का डायग्राम है। इसमें यहाँ पर रखा जाता है, आपके पास वायु प्रवाहित की जाती है, ठीक है। तो बताना है आपको परावर्तनी भट्टी प्रयुक्त होती है। इसकी ट्रिक आप याद कर लेना, पी और उसके बाद एन, पी एन। पी का मतलब परावर्तनी भट्टी, एन का मतलब निस्तापन। परावर्तनी भट्टी किस, परावर्तनी भट्टी में कौन सी अभिक्रिया होती है? निस्तापन। कौन सी अभिक्रिया होती है? निस्तापन। अब दो वर्ड मैं आपको बताऊंगा, निस्तापन और भर्जन। क्या? निस्तापन और भर्जन, ठीक है। चलिए तो हम देखते हैं निस्तापन और भर्जन। सबसे पहले निस्तापन और भर्जन में क्या अंतर होता है। सबसे पहले भर्जन की बात की जाए, भर्जन को, भर्जन में हम वायु की उपस्थिति में कराते हैं और निस्तापन को वायु की अनुपस्थिति में। जो सांद्रित अयस्क है उसको गर्म किया जाता है। क्या किया जाता है? गर्म, दोनों में। और गर्म करने पर जो हम भर्जन करते हैं वो सल्फाइड अयस्क परिवर्तित हो जाता है ऑक्साइड में, और यहाँ पर कार्बोनेट, सॉरी उल्टा हो गया, देखिए गर्म किया जाता है। जो आपके पास भर्जन होता है, भर्जन में जो सल्फाइड अयस्क है वो परिवर्तित हो जाता है ऑक्साइड में, और जो आपके पास निस्तापन है, निस्तापन में कार्बोनेट अयस्क परिवर्तित हो जाता है ऑक्साइड में। किसमें परिवर्तित हो जाता है? ऑक्साइड में, ठीक है। दोबारा समझ लीजिए, भर्जन, भर्जन में क्या होता है, इसमें हम वायु की, वायु की उपस्थिति में सांद्रित अयस्क को उच्च ताप पर गर्म करते हैं, और इसमें वायु की अनुपस्थिति में हम क्या करेंगे, सांद्रित अयस्क को उच्च ताप पर उसके गलनांक से नीचे क्या करते हैं, गर्म करते हैं। दोनों में अंतर है, इसमें वायु उपस्थित है, इसमें अनुपस्थित है, ठीक है। दोनों को गर्म करेंगे तो इसमें सल्फाइड अयस्क परिवर्तित हो जाएगा ऑक्साइड में, इसमें कार्बोनेट अयस्क परिवर्तित हो जाएगा ऑक्साइड में। अब कहोगे सर एग्जाम्पल क्या है इसका, तो देखिए एग्जाम्पल क्या होता है। अगर आप भर्जन की बात करते हैं, किसकी? भर्जन की, तो भर्जन में अगर आप जिंक जेड एन एस लें, टू जेड एन एस, इसकी वायु की उपस्थिति में कराएं थ्री ओ टू, तो क्या बनता है, इसमें बनता है टू जेड एन ओ plus two S O two. तो यहाँ पर आप देखोगे सल्फाइड अयस्क किसमें परिवर्तित हो गया? ऑक्साइड में। और अगर निस्तापन की बात की जाए तो निस्तापन में Z N C O three, इसको गर्म किया जाएगा, क्या वायु होगी इसमें? नहीं होगी, और ये बन जाएगा Z N O plus C O two. तो अल्टीमेटली दोनों का उद्देश्य क्या है कि जो हमारे पास अयस्क है उसमें अशुद्धि केवल किसकी बचे? ऑक्साइड की। किसकी बचे? ऑक्साइड की। अगर सल्फाइड अयस्क की अशुद्धि है तो भर्जन करेंगे, यानी कि वायु की उपस्थिति में, और अगर कार्बोनेट अयस्क की अशुद्धि है तो निस्तापन करेंगे वायु की अनुपस्थिति में। ठीक है, समझ आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 18, आज का क्वेश्चन नंबर 3, लोहे की फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्न में कौन सी विधि उपयुक्त है? बताइए। ग्रीस लगाकर, क्या खाने की चीज़ों पर ग्रीस लगाएँगे? नहीं लगाएँगे। पेंट लगाकर, क्या उस पर पेंट करेंगे? नहीं करेंगे। जिंक की परत चढ़ाकर खुला छोड़ेंगे? नहीं। तो हम जिंक की परत चढ़ाकर क्या कर देते हैं कि लोहे की जो फ्राइंग पैन है उसको जंग से बचा लेंगे। लोहे पर जिंक की परत चढ़ा देने को गैल्वनीकरण बोलते हैं, गैल्वनीकरण या हिंदी में यसद लेपन। क्या बोलते हैं? यसद लेपन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में कौन सी धातु अम्ल में से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं कर सकती? बताइए, निम्न में कौन सी धातु अम्ल में से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं कर सकती? किसी भी अम्ल से धातु हाइड्रोजन विस्थापित वो नहीं करेगी। कौन? हाइड्रोजन विस्थापित वो नहीं करेगी जो आप जो सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से नीचे आएगी। तो अगर आपको सक्रियता श्रेणी याद नहीं है तो आप नहीं कर पाएँगे इस क्वेश्चन को। तो सक्रियता श्रेणी में, अभिक्रियाशीलता श्रेणी में जो नीचे आएगी हाइड्रोजन के, वो धातु होती है आपके पास इसमें से कॉपर। कौन सी होती है? कॉपर, सोना, चांदी, ये सब क्या होती है? नीचे आती हैं हाइड्रोजन से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, F E, Z N और एम जी, ये सब ऊपर आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। धातुओं के ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं। धातु ली आपने एम जी, इसके ऑक्सीजन से अभिक्रिया की तो बना M G O, two M G O. तो ये बताना है इसकी प्रकृति कैसी होगी। तो जो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बना है इसकी प्रकृति होती है क्षारीय। कैसी होती है? क्षारीय। तो धातुओं के अधिकांश ऑक्साइड कैसे होते हैं? क्षारीय। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको रिमेंबर रखना है। धातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं? क्षारीय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अमलगम होते हैं। अरे सर ये क्या दिखा दिया, दांत का डायग्राम। ये अमलगम होता है, धातु, मिश्र धातु होती है, मिश्र धातु को ही भरा जाता है दांत में आपके। जब ये कैविटी हो जाती है, खोखले हो जाते हैं, तो इसी मिश्र धातु को भरा जाता है अमलगम। बताइए अमलगम होते हैं तो मैंने बता दिया बात बात में कि किसको भरते हैं, मिश्र धातु को। तो जो अमलगम होते हैं वो क्या होती है, एक मिश्र धातु। क्या होती है, मिश्र धातु। अमलगम क्या होती है आपके पास, मिश्र धातु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। पीतल मिश्र धातु है, पीतल मिश्र धातु है। देखिए यहाँ पर दिखाया हुआ है पीतल का लोटा, बताना है पीतल मिश्र धातु है। मैंने इसकी ट्रिक आपको बताई थी, पिताजी। क्या बताई थी, पिताजी। पीस का मतलब पीतल, किस किस से मिलकर बना है, तांबा और किससे, जिंक से। तांबा और जिंक। अब आप देख लीजिए ऑप्शन कौन सा ठीक है, तांबा और जिंक, ऑप्शन नंबर बी, तांबा व जिंक। कौन सा ऑप्शन है, तांबा व जिंक का। तो पीतल किस किस से मिलकर बनता है, तांबा और जिंक से। चलिए next question, question number twenty three, आज का question number eight. C A plus two S two O X plus S two में एक्स क्या है, C A plus two S two O, इसका मतलब जल से अभिक्रिया हो रही है। क्या बन रहा होगा यहाँ पर, बता सकते हैं कोई, बताइए। <clears throat> यहाँ पर बन रहा होगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम बोझा चूना भी बोलते हैं, प्लस कौन सी गैस निकलेगी, एच टू ओ। तो एक्स बताना है हमें क्या होगा, बताइए, कंपेयर कर दीजिए, एक्स क्या होगा, सी ए ओ एच का whole twice, C A O H का होल ट्वाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एल्यूमिनियम कार्बाइड पर जल की क्रिया द्वारा उत्पन्न कार्बनिक पदार्थ होगा। अगर आप एल्यूमिनियम कार्बाइड लें, इसका फॉर्मूला होता है एल्यूमिनियम कार्बाइड का A L two C two, two A L two C two. इस पर जल की अभिक्रिया कराएँ एच टू ओ, तो क्या बनेगा, आपकी गैस निकलती है C two H two plus reaction होगी A L two O three, A L two O. तो यहाँ पर जो पदार्थ बना है वो बना है सी टू एच टू। क्या बनी है, सी टू एच टू। और इस सी टू एच टू का नाम होता है एसिटिलीन। क्या होता है, एसिटिलीन। तो कौन सी गैस बनती है, एसिटिलीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। विद्युत संयोजक बंधों के बारे में सत्य है। सबसे पहले आपको विद्युत संयोजक बंध पता होना चाहिए। वे बंध जो इलेक्ट्रॉनों के त्यागने से बनते हैं, उनको बोलते हैं क्या? विद्युत संयोजक बंध। जैसे Na के पास इलेक्ट्रॉन होते हैं दो आठ एक, Cl के पास दो आठ सात, तो ये एक इलेक्ट्रॉन इसको त्याग देगा, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है। तो यहाँ पर जो बंध बनते हैं वो बंध कहलाते हैं सहसंयोजक, सॉरी विद्युत संयोजक बंध। और परस्पर बरा, परस्पर साझेदारी से जो बनते हैं वो कहलाते हैं सहसंयोजक बंध। तो विद्युत संयोजक बंध के बारे में सत्य बताना है। ये क्रिस्टलीय प्रकृति के होते हैं, बिल्कुल NaCl है जैसे क्रिस्टलीय होता है, ठीक है। इनके गलनांक उच्च होते हैं, बिल्कुल होते हैं। तीसरा, इनमें आयनिक बंध पाया जाता है। विद्युत संयोजक बंध है तो कौन सा बंध पाया जाएगा? आयनिक। तो इसका मतलब यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सभी के सभी ठीक है। Option number D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिनेबार अयस्क है, ये आपको याद रखना है। मैंने टेबल बनवाई थी पूरी कि सिनेबार किसका अयस्क होता है, तब कर पाएंगे इस क्वेश्चन को जब सिनेबार का सूत्र पता होगा आपका, रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो सिनेबार का रासायनिक सूत्र होता है एच जी एस। क्या होता है? एच जी एस। डायग्राम में दिखाया हुआ है, ये सिनेबार है, ठीक है, एच जी एस। तो एच जी किसका सिंबल है, देख लीजिए option number B, H G is the correct answer, mercury. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से उच्च अभिक्रियाशील धातु है। एक टेबल बनवाई थी मैंने, उसमें उच्च अभिक्रियाशील, निम्न अभिक्रियाशील और मध्यम अभिक्रियाशील, ठीक है। तो उसमें से मैं उच्च बताना है कौन सी है। तो मैंने आपको बताया था कि उच्च अभिक्रियाशील धातु कौन कौन सी होती है, sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium, ये सब कौन सी धातुएं होती हैं? उच्च अभिक्रियाशील। सोना, चांदी, ये सब आपकी होती है निम्न अभिक्रियाशील, और इनके बीच में आएगी वो मध्यम, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ पर? Sodium, option number A. इतना ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है कि अगर आप इसको पानी में डाल देंगे तुरंत इसमें से आग लगेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धातु जिसका उपयोग बल्ब के फिलामेंट में होता है, बल्ब का फिलामेंट क्या होता है? देखिए ये आप देख रहे हैं डायग्राम में, ये जो बना हुआ है ये है बल्ब का फिलामेंट। क्या है? फिलामेंट। इसका गलनांक बहुत ही ज़्यादा उच्च होता है, इसलिए हम इस धातु का प्रयोग करते हैं। वो धातु होती है आपके पास डब्लू। सर डब्लू क्या आ गया? ये धमाल वाला डब्लू नहीं, ये डब्लू है टंगस्टन। क्या नाम होता है इसका? टंगस्टन। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपका, ठीक है। जो बल्ब है उसका फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का। किसका बना होता है? टंगस्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा धातु है, मतलब मिश्र धातु बनी है मुद्रा, वो बताना है किस किस के कॉम्बिनेशन से बनती है, किस किस को मिलाने पर बनती है।
तो जो मुद्रा धातु बनती है वो आपके पास बनती है, कॉपर होता है मुद्रा धातु में, टिन होता है और प्लेटिनम। क्या क्या होता है? कॉपर, टिन और प्लेटिनम। टेबल बनवाई हुई है इसकी भी, कॉपर, टिन और platinum, option number A. Next question, विद्युत चालकता का सही क्रम है। आपको बताना है विद्युत चालकता का सही क्रम। सबसे ज़्यादा विद्युत चालकता होती है सिल्वर की। किसकी होती है? सिल्वर की। दूसरे नंबर पर आता है कॉपर। क्या आता है? कॉपर। फिर आता है एल्यूमिनियम। क्या आता है? एल्यूमिनियम। तो आप देख लीजिए कौन सा ऑप्शन आ रहा है, A G C U A L, A G C U A L, option number B, option number B is the correct answer. ठीक है, तो आज की क्लास हमारी समाप्त होती है। इसके बाद जो क्लास आएगी वो क्लास आपकी किस पर आएगी? वो क्लास आएगी कार्बन तथा इसके यौगिक। ठीक है, उस पर क्लास आएगी। उसके बाद हम अपना बायो का चैप्टर करेंगे और फिर हमारी फिजिक्स की क्लासेस आएंगी। ठीक है, फिजिक्स के जो ऑब्जेक्टिव होंगे उन पर क्लास आएगी। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ और चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद मित्रों।